हेलो फ्रेंड्स, अगर आपने Learner Licence के लिए अप्लाई किया था और आपके पास एप्लीकेशन नंबर आ चुका है और आप अपने Learner Licence को अपने mobile फ़ोन में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आज की इस video में आपको लाइव प्रूफ बताने वाला हूं कि आप सिर्फ दो मिनट में अपने Learner Licence को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। और साथ ही साथ इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं mobile की स्क्रीन पर।
learning driving licence को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप अपने mobile फ़ोन या कंप्यूटर में किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं mobile फ़ोन में क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेता हूँ और गूगल सर्च बार में टाइप करेंगे परिवहन। टाइप करने के बाद सर्च करेंगे। सर्च करते ही आपके सामने पहले नंबर की वेबसाइट आ जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं परिवहन डॉट जी ओ वी डॉट इन। सबसे पहले इस लिंक पर क्लिक करेंगे। लिंक पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और आप परिवहन विभाग के ऑफिशियल पेज पर आ जाएंगे और इस पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली इस पेज पर आ सकते हैं। अब यहाँ पर Learner Licence को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर आपको एक सेक्शन देखने को मिल जाता है लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज। इसके नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ऑप्शन देखने को मिल जाता है ड्राइवर्स एंड Learner Licence, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिलेक्ट स्टेट नेम, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इनमें से जो भी आपका स्टेट है उसको यहाँ से सबसे पहले सिलेक्ट कर लेंगे। स्टेट को सिलेक्ट करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और आपने जिस भी स्टेट को सिलेक्ट किया है उस स्टेट की जो भी सर्विसेज हैं वो आपके सामने निकल कर आ जाएंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको एक पॉपअप देखने के लिए मिल जाता है। इस पॉपअप को क्रॉस के बटन पर क्लिक करके हटा देंगे। पॉपअप को हटाने के बाद अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है लाइसेंस मेनू, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिल जाता है Learner Licence, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है प्रिंट Learner Licence फॉर्म थ्री, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही अब यहाँ पर प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड के बटन पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर learner driving licence को डाउनलोड करने के लिए आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। पहला ऑप्शन देखने को मिल जाता है एप्लीकेशन नंबर। अगर आपके पास एप्लीकेशन नंबर है तो यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर को सिलेक्ट कर लेंगे और अगर आपके पास लाइसेंस नंबर है तो यहाँ पर लाइसेंस नंबर के ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे और अगर आपके पास रजिस्टर्ड mobile नंबर है तो यहाँ पर mobile नंबर के ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास mobile नंबर है तो यहाँ पर mobile नंबर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं mobile नंबर, जब भी आपने Learner Licence के लिए अप्लाई किया था उसमें जो भी आपने mobile नंबर को टाइप किया था उस mobile नंबर को यहाँ पर टाइप कर लेंगे। mobile नंबर को टाइप करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है डेट ऑफ बर्थ, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कैलेंडर ओपन होकर आ जाएगा। इनमें से जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का पॉपअप आ जाएगा। जो भी आपका रजिस्टर्ड mobile नंबर है उस पर ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को टाइप करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर ओके के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ओके के ऑप्शन पर क्लिक करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं एंटर ओटीपी नंबर, जो भी आपका रजिस्टर्ड mobile नंबर है उस पर ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर टाइप कर लेंगे।
ओटीपी को टाइप करने के बाद सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। जो भी आपका लर्नर driving licence है वो आपके सामने निकल कर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब इस Learner Licence को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो ऊपर आपको थ्री डॉट का बटन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करते ही जो भी आपका लर्नर driving licence है वो आपके mobile फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप आसान तरीके से अपने लर्नर driving licence को डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।